Hello everyone, welcome back to our channel. So आज की वीडियो में मैं एक दो DIY नहीं बल्कि पूरे 13 DIY share करने वाली हूँ फेस्टिव डेकोर के लिए। तो चलो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट DIY के लिए मैं यहाँ पर कुल्हड़ ले रही हूँ। ये यूज्ड कुल्हड़ है और दो डिफरेंट साइज़ के हैं और ये दो डिस्पोजल कंटेनर हैं, ये भी दो डिफरेंट साइज़ में है। तो सबसे पहले तो मैं कुल्हड़ में कलर कर लूँगी। कलर अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, अपनी चॉइस से कलर कर सकते हैं। कलर होने के बाद मैंने ये कंटेनर है ना, इन्हें चाहे तो कलर भी कर सकते हैं, बट मैं इन्हें यहाँ पर कवर कर रही हूँ। मेरे पास ये वेस्ट फैब्रिक में एक लेस लगा हुआ था तो मैंने वो निकाल कर लेस से कंटेनर को कवर कर दिया और इस कंटेनर को इस जो कुल्हड़ है ना उसमें इस तरह से पेस्ट कर दिया। तो ये हमारे क्यूट से टी लाइट कैंडल होल्डर बनकर रेडी हो गए हैं। तो इसे मल्टीपल तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं, तो कुछ इस तरह से भी हम इसे यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ ये सीडी। तो ये दो सीडी मैंने ली हैं और यहाँ पर लिया है मैंने कैनवास क्लॉथ। कैनवास क्लॉथ को मैंने सीडी के साइज़ में कट कर लिया है और पूरे सीडी पर अच्छी तरह से Glue स्प्रेड कर देंगे और इस क्लॉथ को सीडी में पेस्ट कर देंगे। अगर कैनवास क्लॉथ नहीं है तो इसकी जगह नॉर्मल पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इसके ऊपर गणेश लक्ष्मी का स्केच ड्रॉ कर लिया है। बहुत ही सिंपल एंड इजी सा स्केच ड्रॉ किया है और अभी मैं इसमें कलर करूँगी। तो अपने अकॉर्डिंग कलर कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक्रेलिक कलर का यूज़ कर रही हूँ, मुझे ये सबसे बेस्ट लगते हैं। और कलर हो गया है। कलर होने के बाद इनका जो फेस वाला एरिया अभी खाली है तो उसके लिए मैं यहाँ पर Clay ले रही हूँ और Clay से इनके फेस वाले एरिया को थोड़ा सा 3D look दूंगी। तो मतलब इस तरह से मैंने उनके फेस को थोड़ा सा 3D look दे दिया है Clay से। और इसे स्टिक करने के बाद Clay को कम्प्लीटली ड्राई होने के लिए छोड़ दूंगी। इसके बाद अभी मैं फेस वाले एरिया पर भी कलर कर दूंगी और जो भी आईज़ वगैरह बनाने हैं वो पूरा बनाकर इसे कंप्लीट कर दूंगी। इसके बाद मैं यहाँ पर ये गोटा पट्टी वाला लेस ले रही हूँ। तो इस लेस से मैं इस जो सीडी वाला है ना इस पर एक बॉर्डर बना दूंगी लेस से। और मैं यहाँ पर ग्लूगन का यूज़ कर रही हूँ लेस को स्टिक करने के लिए। तो ऐसे ही मैं दोनों के साथ कर लूँगी। एंड अभी ये होने के बाद मैंने यहाँ पर Clay से ही बेल का शेप बनाया था तो इनको भी मैं कलर कर लूँगी। और बेल में भी मैंने यहाँ पर ये गोटा पट्टी वाला लेस लगा दिया था और इसमें ना मैं थोड़े से बीड्स वगैरह लगाकर एक हैंगिंग बना लूँगी और इन हैंगिंग को मैं इसमें बैक साइड पर स्टिक कर दूँगी Glue गन का यूज़ करके।
तो बस ये हमारे क्यूट से गणेश लक्ष्मी हैंगिंग रेडी हो गए हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर अपने ओल्ड बैंगल ले रही हूँ, कोई भी बैंगल ले सकते हैं। और ये ग्लिटर शीट, फॉर्म शीट है मेरे पास, तो ये फॉर्म शीट को इस बैंगल के साइज़ में मैं पहले तो कट कर लूँगी, इसका ट्रेस कर लूँगी और फिर इन दोनों को कट कर लूँगी। ये कट होने के बाद इसके मैं बैंगल स्टिक कर दूँगी। और यहाँ पर मैंने तो स्ट्रिप्स कट करी हैं इसी फॉर्म शीट की ही, तो इन स्ट्रिप से मैं एक फ्लावर वाला लुक कट करूँगी। तो सबसे पहले तो मैं स्ट्रिप कट करूँगी, उसके बाद इसे हाफ में फोल्ड करके कुछ इस तरह से इसमें कट लगाऊंगी। और अभी मैं इसे पलट दूंगी और पलट कर वापस से Glue गन से इस तरह से स्टिक करूंगी, तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा। और अभी इसे मैंने ये जो हमने पीस बनाया है इसके बैक साइड पर स्टिक कर देंगे। अभी जो बीच वाला एरिया खाली है वहाँ पर मैं गोल्डन 3D cone का यूज़ कर रही हूँ और उससे शुभ लाभ लिख दूंगी दोनों में। इसके बाद लास्ट में ना मैंने इसमें थोड़ी सी हैंगिंग भी ऐड करी थी कुछ बीट्स वगैरह की, ताकि इसमें थोड़ा सा और लुक अच्छा हो जाए। और ये रहा शुभ लाभ हैंगिंग का फाइनल लुक। नेक्स्ट मैं अगेन ये ओल्ड सीडी ले रही हूँ, दो सीडी ले रही हूँ मैं यहाँ पर। इनके ऊपर सबसे पहले तो मैं Gesso अप्लाई कर दूँगी और इसे ड्राई होने दूँगी। इसके ड्राई होने के बाद अगेन मैंने गोल्डन कलर का 3D cone लिया है और या फिर Ceramic cone ले सकते हैं। इससे एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन क्रिएट कर दिया है और उसे ड्राई होने दिया है। उसके ड्राई होने के बाद मैं यहाँ पर ग्लास कलर ले रही हूँ और ग्लास कलर को इनमें जो हमने डिज़ाइन बनाई है उसमें फिल कर दूँगी। तो जो कलर चाहे उस कलर से इसे बना सकते हैं। ग्लास कलर के ड्राई होने के बाद गोल्डन कलर से इसके ऊपर थोड़ी सी डिटेलिंग और ऐड करूँगी। एंड ये जो बीच में एरिया ब्लैंक दिख रहा है ना, यहाँ पर मैं एक Mirror स्टिक कर दूँगी। तो ये हमारे बहुत ही इजी से टी लाइट candle holder बनकर रेडी हो गए हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर 3 कार्डबोर्ड लिए हैं और तीनों कार्डबोर्ड के ऊपर मैं फैब्रिक स्टिक करूँगी। तो डिफरेंट कलर के 3 फैब्रिक भी ले लिए हैं। फैब्रिक को कार्डबोर्ड के साइज़ में थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए कट कर लेंगे और इसी कार्डबोर्ड के ऊपर फैब्रिक को स्टिक कर देंगे। तो पूरे कार्डबोर्ड को कवर कर देंगे फैब्रिक से।
इसके बाद मैंने यहाँ पर गोटा पट्टी वाला लेस लिया है और इसी लेस से मैं इसमें थोड़े से डिज़ाइंस बनाऊंगी। तो मैं बहुत ही सिंपल सा डिज़ाइन बना रही हूँ और ये डिज़ाइन तीनों के सेम बनाऊंगी, तीनों पर बना लूँगी। और इसके बाद मेरे पास ये पॉम पॉम बॉल्स रखे हुए हैं, तो इन बॉल्स को मैं इनके बीच बीच में स्टिक कर दूंगी। तो ये हमारे वॉल डेकोर रेडी हो गया। आप इसे जैसे चाहें वैसे यूज़ कर सकते हैं, मतलब जिस भी पैटर्न में चाहें उस पैटर्न में वॉल पर लगा सकते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ये स्मॉल साइज स्प्राइट बॉटल्स ले रही हूँ और उनके टॉप पर मैंने उन्हें कट कर लिया है। इसके बाद इस पर Gesso अप्लाई किया है। फिर मैं ले रही हूँ सिल्वर कलर और सिल्वर कलर को भी इसके ऊपर अप्लाई कर दूँगी ताकि ये थोड़ा सा शाइनी शाइनी सा हो जाए। इसके बाद अगेन मैंने 3D cone लिया है और 3D cone से इसमें कुछ पैटर्न्स ड्रॉ कर दिए हैं और पूरे को पैटर्न से फिल कर देंगे। सेम पैटर्न या जो चाहे वो पैटर्न बना सकते हैं। फिल करने के बाद उसे ड्राई करेंगे और थोड़ा सा पॉम पॉम बॉल से इसे कंप्लीट कर लेंगे। इसके कंप्लीट होने के बाद ये इस तरह की आर्टिफिशियल माला आती है फ्लावर की, किसी भी तरह की ले सकते हैं। मेरे पास ये रखी हुई थी तो मैंने इसका यूज़ किया और इसे इसमें इस तरह से अटैच कर देंगे। फिर ये रिंग रखे हुए थे मेरे पास, मेरे पुराने स्लिंग बैग में हैंडल के तरह ये यूज़ हो रहे थे, तो मैंने इसे भी इसमें अटैच कर दिया और ये भी हमारा एक प्यारा सा DIY ready हो गया है। इसके बाद ये क्विक DIY है या फिर हैक भी बोल सकते हैं। इसके लिए कोई भी ग्लास लेना है हमें एक, और उस ग्लास के अंदर कुछ भी फिल कर सकते हैं या फिर पेबल्स फिल कर सकते हैं या इस तरह की माला और रंगोली कलर फिल कर सकते हैं, रियल फ्लावर, मतलब जो भी चाहें वो फिल कर दें और इसके अंदर टी लाइट कैंडल लगा दें। मेरे पास टी लाइट कैंडल नहीं था इसीलिए मैंने ये वाला दिया लगा दिया है। और अभी मैंने बटर पेपर लेकर उसमें कुछ इस तरह का शेप कट किया है और थोड़ा बहुत उसमें डिटेलिंग बना दी है। इसके बाद ये हमारा एक क्विक सा लैम्प बनकर रेडी हो जाएगा। नेक्स्ट मैंने ये कार्डबोर्ड के स्ट्रिप्स ली हैं और इसके ना इस तरह से मैं स्क्वायर शेप बनाऊंगी, Glue गन से चिपका दूंगी इसे। और मैंने ऐसे टोटल 2 बनाए हैं। इसके बाद ये बैम्बू स्क्वायर्स लिया है, इसकी जगह पर पेपर स्ट्रॉ भी ले सकते हैं।
और इसको मैं इन दोनों कार्डबोर्ड के जो स्क्वायर शेप बनाए हैं उसमें इस तरह से जॉइंट कर दूंगी। तो ये एक बेस बनकर रेडी हो जाएगा। एंड ये मेरे पास एक सितारे वाला लेस रखा हुआ था, तो इस लेस को मैंने इसमें चारों तरफ घुमा घुमा कर इसे फिल कर दिया है। लेस नहीं, सॉरी, इस सितारे वाला ये नहीं है ना, तो इसकी जगह पर लेस भी ले सकते हैं। जैसे मैंने थोड़ा सा गोटा पट्टी वाला लेस भी इसमें यूज़ किया है। थोड़ी बहुत पॉम पॉम्स ऐड करके ये हमारा प्यारा सा लैम्प बनकर रेडी हो गया है और बहुत जल्दी बनकर ये रेडी हुआ था। इसके बाद मैंने ये ग्लास बॉटल ली है, इसके ऊपर मैं 3D cone ले सकते हैं या फिर Ceramic cone ले सकते हैं, जो भी अवेलेबल हो उससे मैंने पैटर्न बनाया है। तो मैं यहाँ पर ना पिचवई पैटर्न होते हैं उसका थोड़ा बहुत ऐड कर रही हूँ, वैसे जो चाहे वो पैटर्न बना सकते हैं। इसके ड्राई होने के बाद मैंने लिया है अगेन ग्लास कलर और ग्लास कलर से इसको फिल कर दिया है। इसको कम्प्लीटली फिल करने के बाद ड्राई होने देंगे और ड्राई होने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा गोल्डन कलर से डिटेलिंग ऐड कर रही हूँ। डिटेलिंग ऐड करने के बाद अभी मैंने गोल्डन कलर लिक्विड में लिया है और इसे इस बॉटल के अंदर फिल कर दिया है। और इस तरह से बॉटल को घुमा देंगे तो सारा जो गोल्डन कलर है वो बॉटल के अंदर अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा और ये हमारा एक बहुत ही प्यारा सा DIY बनकर रेडी हो गया है। इसके बाद मैं ले रही हूँ पार्टी बॉम्ब और ये पार्टी बॉम्ब में इस तरह से अंदर से ट्यूब निकलते हैं, तो इसका यूज़ करूँगी। दो साइज़ में है मेरे पास यहाँ पर और इसे मैं टिश्यू पेपर से कवर कर दूँगी। इसके ड्राई होने के बाद मैं इस पर कलर करूँगी। तो मैं इसे काफ़ी कलरफुल बना रही हूँ, तो जितने भी कलर मुझे समझ में आए ना, मैंने वो सारे Colours इसमें ऐड कर दिए हैं। Colours ऐड होने के बाद थोड़ी बहुत डिटेलिंग भी इसमें ऐड कर दी है गोल्डन कलर से। और ये होने के बाद अभी मैंने यहाँ पर लिए हैं कटोरियाँ। एक्चुअली ये मेरे पास वेस्ट बाउल रखे हुए थे और इसे मैं इसमें स्टिक कर दूँगी Glue गन से। बाउल थोड़े से फीके फीके लग रहे थे, इसीलिए मैंने उसमें ये पॉम पॉम्स ऐड कर दिए। लास्ट में अप्लाई किया है Varnish. सभी के ऊपर Varnish ज़रूर अप्लाई करिएगा और इसका लुक मैं बाद में दिखाऊंगी, अभी देखते हैं नेक्स्ट। तो मैंने यहाँ पर एक प्लाईवुड लिया है और लिया है ढेर सारा Clay. तो इस Clay का मैं ना एक मोटा सा रोल ऐसे बना लूँगी डोरी टाइप्स में और इसके साइड साइड में इस डोरी को स्टिक करूँगी। तो हमें इस प्लाईवुड के ऊपर एक बॉर्डर बनाना है।
इसके चारों तरफ। और ये जो गोल गोल बनाया है ना, इसमें इस तरह से गैप दिखता है, तो इसे फिल करने के लिए कुछ इस तरह की डिज़ाइन मैंने इसमें बना दी है। तो इसे पाउडर लगाकर बराबर भी कर सकते हैं। इसके बाद Mirror से मैं इसमें कुछ पैटर्न बनाऊंगी, जो भी चाहे जैसे भी चाहे मिरर्स यूज़ कर सकते हैं। सिंपल से पैटर्न मैंने यहाँ पर बना दिए हैं। इसके ड्राई होने के बाद मैं ले रही हूँ एक्रेलिक वॉल पुट्टी। जितनी ज़रूरत हो उतनी वॉल पुट्टी निकाल लेंगे और उसमें अपनी पसंद का कलर ऐड करेंगे। तो कलर की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखना, क्योंकि ड्राई होने के बाद कलर्स थोड़े से लाइट हो जाते हैं। तो कलर मिला लिया है और अभी इस पेस्ट को मैं अपने Mirror वाला जो वर्क है उसके ऊपर अप्लाई करूँगी। तो ये मैं यहाँ पर एक मोज़ेक ट्रे बना रही हूँ। तो अच्छी तरह से पूरे प्लाईवुड के ऊपर इस पेस्ट को स्प्रेड करेंगे और ऊपर से थोड़ा सा पानी लगाकर पेस्ट के सरफेस को स्मूथ कर लेंगे। इसके ड्राई होने के बाद सारे मिरर्स को क्लीन कर लेंगे और जो बॉर्डर अभी रह गया था ना, तो बॉर्डर पर गोल्डन कलर अप्लाई कर देंगे। और इसके बैक साइड पर भी मैं गोल्डन कलर अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि वो बैक साइड से ऐसे दिखता तो वो अच्छा नहीं लगता। लास्ट में मैंने ये एक्रेलिक की एम्प्टी बॉटल ली है और उसके कैप निकाल लिए हैं। तो 4 मैंने कैप लिए हैं और इन कैप को मैं इसी में ही स्टिक कर दूंगी। तो इसमें ना इसे एज अ लेग बना दूंगी, तो इसमें थोड़ी सी हाइट मिल जाएगी तो और अच्छा लगेगा। तो ये हमारा mosaic tray बनकर रेडी हो गया है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ये ग्लास बॉटल ले रही हूँ और इस बॉटल को ऊपर सबसे पहले तो मैं टिश्यू पेपर अप्लाई कर दूँगी। तो पूरा टिश्यू पेपर से इसे कम्प्लीटली कवर कर दूँगी और ड्राई होने दूँगी। ड्राई होने के बाद अभी मैंने इसमें Colours अप्लाई किए हैं, तो Colours ये अप्लाई हो गए हैं। इसके बाद इसके जो सेंटर वाला एरिया बचा है ना, वहाँ पर मैंने बुद्धा जी का स्केच ड्रॉ किया था, उससे ब्लैक कलर से कलर कर दिया था। ये होने के बाद अभी मैंने यहाँ पर ब्लैक कलर का 3D cone लिया है, Ceramic cone भी ले सकते हैं। ये मैंने मार्केट से परचेस किया था। सभी चीज़ों के लिंक जो है ना वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप एक बार ज़रूर चेक करिएगा। और थोड़ी बहुत डिटेलिंग इस Ceramic cone से बना दी है और ये हमारा फाइनल में एक DIY glass bottle बनकर रेडी हो गया है।
तो अब चलते हैं हमारे लास्ट DIY की तरफ, जिसके लिए मैं ये MDF board ले रही हूँ। 12 इंचेस इसका साइज़ है और इसके ऊपर Gesso अप्लाई किया है। Gesso अप्लाई होने के बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ डेकोपेज पेपर। तो ये राधा कृष्ण का प्रिंट है, इसमें इसको मैं निकाल लूँगी। और इसको निकालने के बाद इसे ना मैं ये जो MDF board है ना इसके साइज़ में थोड़ा सा मतलब फाड़ लूँगी इसके एक्स्ट्रा पार्ट को और Glue से इसे बेस पर स्टिक कर दूँगी। और जितने भी Colours हैं इससे पेपर से मिलते जुलते हैं उन Colours को साइड में कलर अप्लाई कर दूँगी। इसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़े से कुंदन भी लिए थे इनकी ज्वेलरी में ऐड करने के लिए, और कुंदन तो वैसे ऑप्शनल है। इसके बाद जो साइड में एरिया ब्लैंक है वहाँ पर मैं ये स्टेंसिल वर्क कर रही हूँ। एक्चुअली ये मेरा पुराना शादी का कार्ड में बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन था, तो मैंने उसे ही एज ए स्टेंसिल यूज़ किया है। Varnish अप्लाई कर देंगे और Mirror से एक बॉर्डर बना देंगे। तो ये रहा इसका फाइनल लुक। सो यस, आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope आप लोगों को ये सारे DIYs अच्छे लगे होंगे। अगर इनमें से एक भी DIY अच्छा लगा ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करिएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि अभी ऐसे बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस फेस्टिव डिकोर के लिए आने वाले हैं। तो मिलते हैं आर्ट एंड craft से भरे ऐसे ही किसी न्यू वीडियो में। Till then take care and bye bye.